मैं स्वारत में सनसार भर्या आर बिमारी कुछे ना समझदार से भैर भला मूरक से यारी कुछे ना स्वारत में सनसार भर्या और बिमारी कुछे ना समझतार से पेर बढ़ा मुह रख से यार कुछ ना समझदार से पेर भला मूरक की यारी कुछ ना समझदार इंसान का तो बैर भी अच्छा है और मूरक की यारी भी गलत बताई है कवी ने क्यों बताई है क्या प्रमान दिये क्या सब्स लिख्या क्या कहा एक बार उस तुरियों धनने कलत में भार कर्या था अपना दुष्मन जान विदुर का नाइत भार कर्या था विदुर भगत ने उनकेर वों का फिर पी उपकार कर्या था खुद न्यू बोल्या दोस कर्म का विदुर थारी कुछ ना समनदार से पैर भला मूरक से यारी कुछ ना समनदार से पैर भला मूरक से यारी कुछ ना समन विदुर वहाँ व्यारी कुछ ना कि वाहाँ समना विदुर था कोई ना कोई ज्रागणी का सब्द मेरे भाई की जरूर समझ माया है सज्जन कुमार जी हमारे बहुत प्रिये मित्र जो बहुत अच्छे स्रोता है जिनका प्यार आश्रवाद हमेशा से हमको मिलता रहता है पचास रुपे दे करके सम्मान बढ़ा रहे है इस टीम का हम उनका धर्निवाद करते हैं भूमिया बाबा उनका भी सम्मान पचास गुणा बढ़ा करके रखे आईए साथियों पहले नंबर पे दुर्योधन के बारे में जिक्र किया जिस्टेम द्रोप्ति का चीर हरन हो रहा था उस समय पिता मैं भी सम्मकुरू द्रोणे चारिये जैसे योध्धा मायोध्धा उस सभा के अंतर बैठे हुई थे लेकिन किसी ने भी इतनी चेस्टा नहीं की कि दुर्योधन के सामने अपना मुझ खोल सके या कुछ कह सके पिता मैं भी सी वो तो मर्यादाओं में बढ़े पड़े थे एक इंसान बोला था बितुर भगत लेकिन उसको बांदी के अउलाद कहकर के साथ यो बैठा दिया गय कि है कि है त्रियोधन तेरा विनास नजदीक है यह तेरा दोस नहीं है तेरा जो पाप का घड़ा है वो भर चुका है तेरा पतन होना निश्चित सजनों बुरा नहीं चाया फिर भी उपकार किया उन कौर्मों का समझाने की कोशिश रही विफल रहे कोई बात नहीं लेकिन कि साथियों कभी गलत कदम नहीं उठाया इसी तरह द्रोणा और द्रोपत के बारे में भी दूसरे नंबर पर बताया है लेकिन ने क्या कहा है अरे द्रोपत ने भी एक प्रहमन से अपना मेल मिला साथ रहा दिनी रात प्रहम से साथ में खेल लखाया वो त्रोपत ने राचामन क्या पर प्रहमन करीब बताया राजन से मैं न्यू बोल्या तू कोड कडे से आया ए उसका घमन नहीं तोड्या ते ए प्रोणा चारी कुछ ना समनदार से पैर भणा मू रख से यारी कुछ ना समनदार से पैर भणा मू रख से यारी कुछ ना साथ में सिक्षा भातवाज रिशी के आश्रम में लिया करते थे द्रोणा और द्रोपत उस समय बच्चे थे बड़े हो गए वक्त ऐसा हुआ साथियो के एक दिन वो द्रोण अपने मित्र के पास मगव लेने के लिए पहुँचे दर्बार लगा हुआ था जाकर के चर्चा करती कि है मित्र मुझे एक गव क्या आवस्चता साथियो मयान से तलवार बहार निकाल करके द्रोपत ने ये कहा तु मेरे गुरू की संतान ना होती मेरे गुरू का पुत्र ना होता तो मैं तेरा धड़ से सरकलम कर देता है तुझे इस बात का विचार काटना चाहिए थे मूर्ख के तु किस की सभाग के अंदर घड़ा है किस समराज के सामने तु क्या कह रहा है मुझे मित्र बता रहा है कहां राजा और कहां भिकारी मेरी और तेरी क्या मित्रता हो सकती है साथियो राज नसे में अंधा हो गया था उस समय द्रोपत क्योंकि राजा का फुत्र था और वो एहंकार उसके सर चड़ करके बोल गया उसी दिन प्रण ले लिया था दर्ण में की एक गव तुस्य ले करके जाऊंगा और तेरे घमंड को चूर चूर करूंगा अगर इंसान साथियों सच्चा मित्रह और कल को बात खराब हो जाती है तो दूसरों के सामने उसकी चुगलिय बुराई करता हुआ नहीं थे अच्छा नहीं कहेगा तो बुरा भी नहीं कह सकता इसी बात को दर्शाया है तीसरे नमबर पर क्या कहा समझदार जै दुस्मन होगा ना खोटी नी धरेगा अच्छी भुणी और के सामी कहता नहीं फिरेगा मू रख केल अगर भूल कजे कोई अपना मेल करेगा सीसरे के सीसरे के दर देगा उसका पेता नहीं भरेगा वखत पड़े पे आँख बदल जा वखत पड़े पे आँख बदल जा या उस यारी कुछ ना समझदार से पैर भला मू रख से यारी कुछ ना समझदार से पैर भला मू रख से यारी कुछ ना हाँ यह हाँ हाँ कि अधर हमारी माता बेने बैठी हैं उनकी भी समंझ में आ रहा है मैं जो गा रहा हूँ आ रही है समंझ में तो एक बार जोड़ारता नहीं बजा दो जोड़ारता नहीं हाँ कुछ अपनी घर की बात बतले आ रही है कोई बात नहीं लेकिन मैंने जो रागनी काई है इसमें एक एक बोल सुनने लायक है समझदार से बैर भला मूरक से यारी कुछ ना तम भी किसी से आपसदारी में यारी कर बैठती हो हाँ ऐसे थोड़ा सा ध्यान करके क्योंकि हमारी माता बहन में थोड़ा सा मेल जोल जाता हो जाता है क्यों क्योंकि सर के उपर यगर गोबर की हेल भी धरी है और आपस में कोई मिल गई दूसरी तो ये घंटे तक खड़ी रहती है तो इस से यार रह गए हैं वो मैं नंबर चार में बता रहा हूं तीन कलियों पर ध्यान दिया हो या ना दिया हो कोई बात नहीं लेकिन लोगों पाथ चौथी कली को गौर से सुनना और एक एक बात पंच रूपी लिखी है कैसे लिखी है क्या बता है अरे आज कली से आज कली इस कली उग मैं स्वारत का मेल बताया के नहीं से खाली जगना सब की गेल बताया की के ते दरसन भी अच्छा ना खाना तेल बताया दूराम भगत ने इस कली उग का धूटा मेल बताया सच बूझ है ते जगनाथ के है या तुन्यादारी को छेना समझदार से पैर भला मूरक से यारी को छेना समझदार से पैर भला मूरक से यारी को छेना समझदार से पैर भला मूरक से यारी को छेना